नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मित्रों, रोज की तरह एक बार फिर हम लोग बात करेंगे तीन फरवरी के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत दो हज़ार चौहत्तर मास चल रहा है फागुन का, तिथि कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि है, शनिवार का दिन है, नक्षत्र है पूर्वा फाल्गुनी, योग है अतिगंड और करण है विष्टि। और अगर व्रत पर्व और त्यौहार की बात करें तो संकष्टी चतुर्थी का व्रत आज मनाया जा रहा है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा कर लेते हैं आज के राशिफल की। तो सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए पारिवारिक कलह होने की संभावना दिखती है। career और शिक्षा पर, परीक्षा के प्रतियोगिता के क्षेत्र में आपको सफलता मिले, इसके प्रबल योग आज बनते हैं। ओम द्विज प्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए लाभकारी होगा। शेयर मार्केट में आप इन्वेस्टमेंट न करें। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आय के स्रोत बढ़ेंगे और जीवन में भागदौड़ भी आज बहुत रहेगी और ये समय जो है बहुत ही असमंजस में, बहुत दुविधा वाला, डाउटफुल टाइम रहने वाला है। आप निर्णय ही नहीं कर पाएंगे कि करना क्या चाहिए। तो ऐसी स्थिति में भगवान भैरव की शरण में जाएं। जो भी बुद्धि पे एक काला वो प्रभाव पड़ता है, काली छाया पड़ी होती है, तो भगवान भैरव के साधना से, पूजा पाठ से, काल भैरवाष्टकम के पाठ कर लेने से हर प्रकार की दुविधा दूर हो जाती है। और जो संदेह के बादल हैं जब वो दूर होते हैं तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है कि आज के दिन क्या काम करना है और कैसे करना है और किससे कैसी क्या बात करनी है। आपको ध्यान ये रखना है वृषभ राशि वालों को कि मांसाहार का सेवन और प्रयोग आज आप न करें। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों को आज पूरे दिन भर गुस्सा आता रहेगा, इसलिए आपको क्रोध करने से बचना है। संतान की ओर से कुछ परेशानियां मिलें, इसका भी आज बहुत एक संयोग बनता है। तो इस सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति के लिए देवी कवच का पाठ आपको करना चाहिए। काले रंग के वस्त्रों का प्रयोग आप करें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए विदेश यात्रा से धन लाभ की संभावना रहेगी। छात्रों को अधिक मन लगा करके मेहनत करने की आवश्यकता है। गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करें तो आपको सफलता बहुत अच्छी आज मिल सकती है। आत्मविश्वास में कमी ना होने दें। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए दिन की शुरुआत में आपके कार्य, व्यापार, व्यवसाय में कुछ बाधाएं आ सकती हैं। दशरथ कृत शनि स्त्रोत का पाठ करना आपके लिए लाभकारी होगा। किसी की निंदा करने से बचना चाहिए। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार में बड़े लाभ मिलने की संभावना है। कार्यक्षेत्र में किसी साथी या मित्र की अगर कोई बात अच्छी ना लग रही हो तो आज आपको उस विषय पर चर्चा उससे जरूर करनी चाहिए। वाल्मीकि जी द्वारा रचित भगवान गणेश का जो स्तवन है वाल्मीकि रामायण में, उसका पाठ अगर आप करते हैं तो आपको लाभ ज़्यादा मिलेगा। किसी भी प्रकार के वाद विवाद में आप न पड़े।
तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने में आज का दिन बीत सकता है, तो किसी भी प्रकार का वाद विवाद आज आप न करें और चोट दुर्घटना की भी आशंका आपके लिए आज बनती है। तो इन सब प्रकार के कष्टों से मुक्ति के लिए श्री कृष्ण सहस्त्रनाम स्तोत्रम का पाठ करना आपके लिए लाभकारी होगा। वाहन का प्रयोग बहुत तेज गति में आप ना करें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों का आ, के लिए आज का दिन जो है वो थोड़ा सा दुर्घटना वाला या नुकसान वाला है, आर्थिक नुकसान के योग बनते हैं, तो सावधान रह करके कार्य करने की आवश्यकता होगी। विष्णु चालीसा का पाठ करेंगे तो आपको बहुत अच्छा फायदा आज मिल सकता है। धनु राशि। धनु राशि वाले जातक लोगों के लिए आय के स्रोत बढ़ते नजर आ रहे हैं। आज की दिनचर्या में आपको जो भी काम में आप लगे थे उसमें बड़ी सफलता, बड़ी कामयाबी मिले, ऐसी परिस्थिति आपके लिए बनती है। माता के स्वास्थ्य का थोड़ा सा आप ध्यान रखिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ करना आपके लिए बहुत आवश्यक होगा। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार की ओर से शुभ समाचार प्राप्त होंगे। आपके उच्चाधिकारी, आपके बॉस जो हैं वो आपकी काम की तारीफ करेंगे। ओम दयायुताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए लाभकारी होगा। आत्मविश्वास में कमी ना होने दें। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए गलत गलत निर्देशन से आज आपको थोड़ा सा विफलता हाथ लग सकती है, थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट आज हाथ लगे, ऐसी स्थिति बनती है। तो इनसे बचने के लिए ओम तुष्टाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए लाभकारी होगा। अधिक खर्च करने से बचना चाहिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको आगे बढ़ने के नए अवसर प्राप्त होंगे। कुछ नए प्रोजेक्ट पर आज आप काम कर सकते हैं, कोई नए काम की बात भी आज शुरू हो सकती है। ओम जटिलाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए लाभकारी होगा। किसी भी व्यक्ति से कोई बड़ी उम्मीद आप न करें। तो मित्रों, ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हमने जाना कि किस तरीके से आपका दिन बीतने वाला है, आ, कैसे आ, क्या आप उपाय करें और क्या न करें जिससे आपको दिन का लाभ मिल सके। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय के बारे में, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि नौकरी प्राप्त करने के लिए अगर आप नौकरी खोज रहे हैं या अभी करंटली आप किसी जॉब में हैं और उससे बहुत संतुष्ट, बहुत सेटिस्फाइड नहीं है और आप जॉब चेंज चाहते हैं, तो अच्छे जॉब के लिए या जॉब सेटिस्फैक्शन के लिए आपको क्या उपाय करना चाहिए। और अगर आप व्यापारी वर्ग हैं, business करने वाले हैं, business में आपको अच्छी सफलता नहीं मिल रही है, तो business success के लिए आप क्या करें, आइए समझते हैं। करना यह है कि पीतल के लोटे में गंगा जल भर करके चांदी और सोने की कुछ धातु, कोई आभूषण, छोटे-छोटे टुकड़े भी उससे जुड़े हुए कुछ भी डाल सकते हैं, वो डाल करके सिर के ऊपर ऊंचे स्थान पर, आपकी हाइट से ऊंचाई के स्थान पर ईशान कोण में यानी उत्तर पूर्व कोने में, नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में आपको रख देना चाहिए। तथा ओम गंगाधराय नमः इस मंत्र को 11 बार उच्चारण करना चाहिए। किसी भी कारण से आपकी नौकरी में बाधा आ रही हो, आपके व्यापार में बाधा आ रही हो, नौकरी से आप सेटिस्फाइड नहीं थे, वो सारी समस्या दूर हो जाएगी। धन वृद्धि होती है इस उपाय को करने से और जो भी बाधा है वो नज़र दोष है, टोना टोटका है, ऊपरी बाधा है जो आपकी प्रगति में, आपके विकास में, आपके उन्नति में अगर कुछ रोड़ा अटक रहा है तो इस उपाय को करने से वो दूर हो जाता है। नौकरी के अवसर, नई नौकरी के अवसर आपको आगे मिलने लगते हैं, अपॉर्चुनिटीज आने लगती हैं और व्यापार वृद्धि के योग, धन लाभ के योग इस उपाय से बन जाते हैं। करना क्या होता है कि हर हफ्ते आप जो आभूषण या जो चांदी और सोने का टुकड़ा आपने डाला था उसको निकाल लीजिए। एक हफ्ते पुराना जो जल है इसको किसी पेड़ में ऐसी जगह डालिए जहां किसी का पैर ना पड़े। और ध्यान ये रखना होता है कि वो जिस पेड़ में आप डालें उस पेड़ की पहले से पूजा ना होती हो। जो पूजा होने वाले पेड़ हैं, तुलसी का पौधा है, केला है, पीपल है, नीम है, ठीक है, इन चार पौधों को छोड़ के आप किसी ऐसी जगह डालें जहां किसी का पैर ना पड़े। अशोक के वृक्ष की जड़ में डाल दीजिए, किसी गार्डन में, बगीचे में, या जो आपके सोसाइटी में पार्क होता है वहाँ किसी पेड़ में डाल दीजिए। और घर आकर के इस लोटे को एक बार मांज के साफ करिए और फिर से वही प्रोसेस करिए, उसमें पानी, गंगा जल फिर से भर दीजिए और वो जो चांदी और सोने के आपने टुकड़े डाले थे या कोई ऑर्नामेंट ऐसा अंगूठी या कान का कुछ ऐसा डाला था वो फिर से डाल के फिर उसी जगह पर अगले हफ्ते तक के लिए रख दीजिए। हर संडे संडे अगर आप ये काम करते रहेंगे, संडे को रखिए और अगले संडे को वो पानी चेंज कर दीजिए, उसको साफ करके दोबारा नया पानी रख दीजिए। आपको 45 दिन के अंदर अपने नौकरी में, अपने व्यापार में बहुत ही चमत्कार का अनुभव हो जाएगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको मेरे छोटे-छोटे उपाय और टोटके बहुत पसंद आते होंगे। आप सभी से आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इन्हें लाइक और शेयर ज़रूर किया करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमस्कार।
जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, career की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी।
काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और वास्तुशास्त्री आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें nine eight one eight three double zero one four six, double nine nine zero seven two four one three one या फिर ईमेल करें sharma dot vaibhav at the rate Gmail dot com पर।